नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर टारगेट cg si और इस कड़ी में आपका ये रीजनिंग का लेक्चर नंबर 10 होने वाला है। तो क्या कुछ खास रहने वाला है आज के सेशन में, फटाफट से इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के यदि मैं सेशन की बात करूं तो आज हम लोग यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग पर बेस्ड प्रश्नों की चर्चा करेंगे, जिनमें आपका स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन होगा, जिनमें आपका स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट होगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें कोर्स ऑफ एक्शन, तो इस प्रकार के जो भी आपके टॉपिक्स होते हैं, इन टॉपिक्स से रिलेटेड जो आपके प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, उन प्रश्नों की हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो सिलॉक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस की भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। सिलॉक्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हम लोग सिलॉक्स से रिलेटेड बेसिक कॉन्सेप्ट्स की चर्चा नहीं करेंगे। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम लोग मेंस के क्लासेस में क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। आज हम लोग प्रश्नों को बनाने के लिए जो आपका अप्रोच होना चाहिए इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे जब हम लोग सिलॉक्स के प्रश्नों की बात कर रहे होंगे। क्लियर? तो काफी मजा आने वाला आप लोगों को आज के सेशन में। तो मैं चाहूंगा कि सभी विद्यार्थी जो भी इस सेशन को देख रहे हैं ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और साथ ही साथ पूछे गए प्रश्नों का उत्तर भी बनाते हुए चलें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से किन किन प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर सही आए और आप क्या गलतियां कर रहे हैं, क्या कुछ यहाँ पर आपको नया सीखने को मिल रहा है, इसके बारे में भी आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज के सेशन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें थोड़ा सा समझ लेना है डिफरेंस किसके किसके बीच, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन के बीच, और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो सिलोगिज्म के क्वेश्चंस के बीच। जब हम सिलॉक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस की चर्चा करते हैं तो वहां पर भी आपको स्टेटमेंट गिवन होते हैं और साथ ही साथ आपको कंक्लूजन्स गिवन होते हैं, और आपको बताना होता है कि कौन से कंक्लूजन दिए गए स्टेटमेंट्स का अनुसरण कर रहे हैं या फिर कौन से स्टेटमेंट आपके दिए गए कंक्लूजन का अनुसरण नहीं कर रहे हैं। यानी कि अगर हम सिलॉक्स की बात करें तो स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन को भी हम क्या कर सकते हैं, वेन डायग्राम का यूज करके स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन्स पर बेस्ड प्रश्नों को हल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें सिलॉक्स की तो सिलॉक्स आपका एक अलग टॉपिक हो जाता है, जबकि हम बात करते हैं कथन एवं निष्कर्ष की तो ये आपका एक अलग टॉपिक हो जाता है। दोनों को एक साथ आपको मर्ज नहीं करना है। सिलॉक्स में अगर मैं बात करूं तो बेसिकली आपके दिए गए एलिमेंट्स पर ही बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पर डिफरेंस भी हम लोग देखने वाले हैं कैसे। तो सिलॉक्स की अगर हम बात करें, जैसे कि सिलॉक्स में यहाँ पर आपको अगर दिया गया ऑफिसर, एस्पायरेंट, एस्पायरेंट और गर्ल्स, तो बेसिकली जो कंक्लूजन पूछे जाते हैं वो इन्हीं एलिमेंट्स पर बेस्ड होंगे, जबकि यहाँ पर आपको कंक्लूजन में बॉयज भी नजर आ रहे हैं, यानी कि आपको अदर एलिमेंट्स भी देखने को मिलेंगे। क्लियर? तो इस प्रकार से हम आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें हमें किस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चंस को बनाना होता है, तो सिंपली हम फटाफट से क्वेश्चन को पढ़ेंगे और जब हम बात करेंगे हम लॉजिकल रीजनिंग के प्रश्नों को बना रहे होंगे तो इस बार हम लोग हिंदी पर क्या देंगे, विशेष ध्यान देंगे, यानी कि हिंदी भाषा में हम लोग प्रश्नों को समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि हिंदी भाषा में दिए गए प्रश्नों को समझ पाना आसान होता है विद्यार्थियों के लिए। तो मैं चाहूंगा कि इस बार आप क्या करें, हिंदी भाषा को अधिक प्रायोरिटी दें कंपैरिजन टू इंग्लिश, अगर आपका इंग्लिश पे बेहतर कमांड नहीं है तो।
क्लियर? अगर आपका बेहतर कमांड है तो आप इंग्लिश के साथ में जा सकते हैं। दूसरी बात यह कि किसी पर्टिकुलर स्टेटमेंट या अगर हम बात करें सेंटेंस या किसी पर्टिकुलर वर्ड में अगर आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन है तो आप क्या कर सकते हैं, दूसरे लैंग्वेज की हेल्प ले सकते हैं, जैसा कि मैं आपको बताते आ रहा हूं। तो बात करेंगे हम लोग बिल्कुल आसान से क्वेश्चन के साथ में शुरुआत करते हैं। यहाँ पर आपको कथन के रूप में देखने को मिल रहा है कुछ अधिकारी क्या है, उम्मीदवार हैं, और जितने भी उम्मीदवार हैं वो सभी क्या है, लड़कियां हैं। तो ध्यान दीजिए पहले क्या बोला गया कि कुछ अधिकारी क्या है, उम्मीदवार हैं, और जितने भी उम्मीदवार हैं वो सभी क्या है, लड़कियां हैं। तो हम बात करेंगे यहाँ पर निष्कर्षों की। तो बोला जा रहा है सभी अधिकारी क्या है, लड़के हैं। सभी अधिकारी क्या है, लड़के। तो ध्यान दीजिए अगर सभी अधिकारी लड़के होते तो यहाँ पर कुछ अधिकारी जो उम्मीदवार का पार्ट होंगे वो लड़कियां होना पॉसिबल नहीं था, यानी कि ये आपका निष्कर्ष यहाँ पर फॉलो नहीं कर रहा है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो पूछा जा रहा है अगले निष्कर्ष में आपसे कुछ लड़के अधिकारी हैं, यानी कि अधिकारी की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है कि कुछ अधिकारी क्या है, उम्मीदवार हैं, और सभी के सभी उम्मीदवार क्या है, लड़कियां हैं। यानी कि अगर हम बात करें रिमेनिंग पार्ट ऑफ किसकी, अधिकारी की, कुछ के अलावा जो आपके यहाँ पर अधिकारी बचेंगे वो लड़के हैं अथवा लड़कियां हैं, यह बात हमें कथन में कहीं भी दी गई नहीं दिखाई दे रही, यानी कि कथन में हमें कहीं भी ऐसा लिखा हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और जब हम बात करते हैं आपके स्टेटमेंट पर बेस्ड क्वेश्चंस की, तो स्टेटमेंट को ही क्या मानना होता है, सर्वोपरि मानना होता है, अपने से हमें कोई भी एडिशनल दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। क्लियर? तो यहाँ पर दूसरा वाला कंक्लूजन भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो कुछ लड़के क्या है, उम्मीदवार है, तो यहाँ पर आपको पहले ही बोला गया कि सभी उम्मीदवार क्या है, लड़कियां हैं, यानी कि ये भी क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। और लास्ट वाले की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है सभी उम्मीदवार क्या है, अधिकारी हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुछ अधिकारी क्या है, उम्मीदवार हैं, कुछ अधिकारी आपके उम्मीदवार, तो हम कह नहीं सकते कि सारे के सारे उम्मीदवार जो है वो अधिकारी भी हो, यानी कि यहाँ पर आपका लास्ट वाला भी कंक्लूजन फॉलो नहीं करेगा। यानी कि अगर हम आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा, नन फॉलोज, कोई भी अनुसरण नहीं करता है। ठीक है, तो हमें यहाँ पर एक नन फॉलोज का भी ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो बिल्कुल ऐसा नहीं कि अगर प्रश्न पूछा गया है तो डेफिनेटली हमें एक नए कंक्लूजन को जबरदस्ती का मान लेना है कि फॉलो कर रहा है, ऐसा भी कोई कंपल्सन नहीं है। बिल्कुल आराम से कूल एंड काम होकर के लॉजिकल रीजनिंग पर बेस्ड जो भी प्रश्न आपके किसी भी टॉपिक से पूछे गए हों, इत्मीनान के साथ में आपको बनाना है। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है रवि एक क्या है, मुक्केबाज है, बॉक्सर है। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है सभी मुक्केबाजों में अच्छी सहन शक्ति या स्टेमिना की अगर हम बात करें तो स्टेमिना होता है। It means अगर ये बात हम कहें कि रवि में भी क्या होगा, बेहतर स्टेमिना होगा, तो ये बात बिल्कुल क्या हो जाएगी, सत्य हो जाएगी। बात करें अगर हम यहाँ पर निष्कर्षों की तो बोला जा रहा है रवि की सहन शक्ति स्टेमिना अच्छी है, तो ऑब्वियस सी बात है, ये तो आपको यहाँ यहीं से क्लियर हो गया था जैसा कि मैंने आपको बताया भी। और बोला जा रहा है रवि बहुत वजनदार है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें दिए गए कथनों में कहीं भी ये बात उल्लेखित नहीं की गई है कि रवि वजनदार है या रवि का वजन क्या है, कम है या ज्यादा है, ऐसा कहीं भी हमें उल्लेखित नहीं किया गया। यानी कि अगर हम निष्कर्ष की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, केवल निष्कर्ष एक यहाँ पर अनुसरण करता है। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है मोनी को सैल्मन मछली खाना पसंद है, यानी कि मोनी क्या करती है, सैल्मन मछली खाना पसंद करती है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है मोनी को झींगा, लॉबस्टर। अगर हम झींगे की बात करें तो प्रॉन्स भी बोलते हैं। ये झींगे की अलग अलग प्रजातियां हैं। अगर आप इसको गूगल में सर्च करेंगे लॉबस्टर, और अगर मैं बात करूं प्रॉन्स की तो आपको अलग अलग इमेजेस देखने को मिलेंगे जब आप इमेज वाले सेक्शन में जाएंगे। क्लियर। तो अगर हम बात करें मोनी को झींगा मछली खाना पसंद नहीं है, जबकि मोनी को क्या है, सैल्मन मछली खाना पसंद है। तो अगर हम निष्कर्षों की बात करें तो यहाँ पर बोला जा रहा है मोनी को सभी प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद नहीं है। अब समझिए, यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको क्या करूंगा, डिस्क्राइब करूंगा इस दिए गए निष्कर्ष को। तो इस निष्कर्ष को समझने के लिए अगर मैं बात करूं, जब मैं कहता हूं नो ए आर बी, जब मैं कहता हूं नो ए आर बी, और जब मैं कहता हूं all A are not B, तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट में फर्क है। हिंदी की अगर मैं बात करूं, हिंदी में यदि मैं कहूं कोई ए बी नहीं है, और यदि मैं कहता हूं सभी ए बी नहीं है, तो दोनों के बीच में फर्क क्या है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। यहां पर बोला गया है मोनी को सभी प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद नहीं, तो बहुत सारे विद्यार्थी क्या करेंगे, इसको गलत मार्क करके चले आएंगे, यानी कि ये भी फॉलो नहीं करता है। तो इसको हम समझने का प्रयास करेंगे एक कहानी के माध्यम से, और दोनों में यहाँ पर हम फर्क को समझने का प्रयास करेंगे। तो एक बार क्या होता है कि एक मजदूर जो कि ठेला या इस तरीके के जो रिक्शे वगैरह होते हैं उसको चलाता है, और वो क्या लेकर के जा रहा होता है, भूसा लेकर के जा रहा होता है। और रास्ते में क्या होता है, जोर का तूफान आता है। जब वो भूसा लेकर के जा रहा होता है तो रास्ते में जोर का तूफान आता है, और वो व्यक्ति क्या करता है, कसम खाता है। कौन सी कसम खाता है कि मैं एक भूसा उड़ने नहीं दूंगा। वो कसम क्या खाता है कि मैं एक भूसा उड़ने नहीं दूंगा। तो आपको बताना है कि क्या यह संभव है कि जब इतनी तेज का तूफान आ रहा है और वो भूसा लेकर के जा रहा है किसी भी साधन से, तो वो सभी भूसों को बचा ले।
तो आप कहेंगे कि ऐसा संभव नहीं है। कुछ लोग कहेंगे कि भूसा हो सकता है, पैकेट में हो, पैक्ड हो पूरा, एक भी भूसा बाहर ना हो तो बचाया जा सकता है। अलग अलग विद्यार्थियों की अलग अलग प्रतिक्रिया आएगी, लेकिन आप स्टेटमेंट पे ध्यान दें। जो व्यक्ति ने कसम खाई, तो व्यक्ति ने क्या कसम खाई कि मैं एक भूसा उड़ने नहीं दूंगा, यानी कि अगर वो एक भूसे को पकड़ ले बाकी सब उड़ जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उसकी बात यहाँ पर क्या हो जाएगी, सत्य हो जाएगी। उसी प्रकार जब हम बोलते हैं कोई ए बी नहीं है, यानी कि not even a single percent या not even a single part of B can be A, यानी कि ए का कोई भी हिस्सा बी नहीं हो सकता, ये बात यहाँ पर क्या हो जाएगी, डेफिनेट हो जाएगी। लेकिन जब हम बोलते हैं सभी ए बी नहीं है, it means कि यानी कि अगर हम बात करें सम ए, यहाँ पर फिर से थोड़ा सा ये बोर्ड का इशू है, एक मिनट के लिए वेट करेंगे। चलिए आगे आइए अपने स्थान पर, इसको मैं थोड़ा सा सेटिंग से सही कर देता हूं। चलिए, तो अगर मैं बात करूं, जब हम बात करते हैं कोई ए बी नहीं है, यानी कि मैंने कहा ए का कोई भी सिंगल पार्ट, यानी कि ए का छोटा सा भी हिस्सा बी नहीं होगा। क्लियर, ए का छोटा सा भी हिस्सा आपका जो है वो बी नहीं होगा, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर नो ए आर बी के लिए जो स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से बनेगा। और जब ए का कोई हिस्सा बी नहीं होगा तो ये बात भी डेफिनेट है कि बी का भी कोई हिस्सा ए नहीं होगा। लेकिन जब हम बोलते हैं सभी ए बी नहीं है, it means अगर हम बात करें ए के कुछ हिस्से की, ए के कुछ हिस्से की, तो वो बी हो सकता है, यानी कि सभी ए बी नहीं है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर पूरा का पूरा ए कभी भी बी नहीं होगा, ये बात तो बिल्कुल फिक्स है। लेकिन अगर हम बात करें सम पार्ट ऑफ ए की, तो वो आपका बी हो सकता है। उसी प्रकार यहाँ पर अगर मैं बात करूं दिए गए कंक्लूजन की, दिए गए निष्कर्ष की जब मैं बात करता हूं तो बोला जा रहा है मोनी को सभी प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद नहीं, तो सभी प्रकार के पसंद नहीं है, यानी कि कुछ पसंद है। ठीक है, अगर मैं आपसे कहूं कि चार व्यक्ति हैं A B C, A B C और डी, ठीक है, चार व्यक्ति ए बी सी और डी। अब मैंने कहा कि परीक्षा में सभी उत्तीर्ण नहीं हुए और परीक्षा में कोई उत्तीर्ण नहीं हुआ, तो परीक्षा में सभी उत्तीर्ण नहीं हुए, इसका मतलब क्या होगा कि कुछ विद्यार्थी ऐसे भी हो सकते हैं जो कि उत्तीर्ण हुए होंगे। जबकि जब अगर हम बात करें परीक्षा में कोई उत्तीर्ण नहीं हुआ, तो अगर हम बात करें अमंग 4, तो कोई भी आपका परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हुआ। तो इस फर्क को आपको, इस थोड़े से डिफरेंस को समझना। और मैंने कहा लैंग्वेज जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी आपके रीजनिंग सेक्शन में। क्लियर, तो जब हम बात करते हैं यहाँ पर मोनी को सभी प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद नहीं, it means कि मोनी को कुछ प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद हो सकता है, और जैसा कि ऊपर मेंशन भी किया गया है, इसलिए हम इस ऑप्शन के साथ में जाएंगे, इसलिए हम इस कंक्लूजन के साथ में जाएंगे कि ये कंक्लूजन आपका फॉलो करता है। क्यों? क्योंकि ऊपर यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन किया गया था कि मोनी को क्या है, सैल्मन मछली खाना पसंद है। क्लियर, अगली यदि हम बात करें यहाँ पर तो बोला जा रहा है मोनी को सभी प्रकार के समुद्री भोजन खाना पसंद है, तो ये आपका डेफिनेटली गलत हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर झींगा या लॉबस्टर को एज अ समुद्री जीव कंसीडर कर सकते हैं। तो आंसर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। तो I hope कि यहाँ पर आपको बात समझ में आई होगी। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पर प्रश्न की बात करूं तो प्रश्न थोड़ा सा लंबा होने के कारण, लेंदी होने के कारण यहाँ पर हम लोगों ने अलग अलग भाषा में अलग अलग पेजेस पर प्रश्नों को रखा हुआ है। तो जो भी विद्यार्थी चाहते हैं इंग्लिश में प्रश्न को नोट करना, वो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर हिंदी में प्रश्न की। यहाँ पर बोला जा रहा कथन में जॉन की 90 विद्यार्थियों की कक्षा में 50% परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए। तो 90 के अगर हम 50% की बात करें तो होता है 45। तो 45 विद्यार्थी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, ये बात बिल्कुल सही है। 50 विद्यार्थी परीक्षा में अनुत्तीर्ण हुए, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि 90 के अगर हम 50% की बात करें, यहां पर भी देखिए थोड़ा सा समझिए, बोला गया है 45 विद्यार्थी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए। अगर हम बात करें यहाँ पर स्टेटमेंट की तो बोला जा रहा है जॉन की 90 विद्यार्थियों की कक्षा में 50% परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए हैं। 50% क्या हो गए, परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए हैं। अब अगर मैं यहां पर आपसे पूछ लूं कि जॉन की क्लास में 50 विद्यार्थी परीक्षा में उत्तीर्ण हो गए, मान लेते हैं अनुत्तीर्ण की जगह यहां पर अगर हम उत्तीर्ण बोलते, ठीक है, और अगर हम यहां पर बोल देते हो सकते हैं, ठीक है, अगर मैं सिलॉक्स के रेफरेंस में बात करूं या स्टेटमेंट के ही मैं रेफरेंस में बात करूं तो यहां पर केवल शब्द नहीं लिखा है, ध्यान दीजिए, केवल शब्द नहीं लिखा है। अगर मैंने कहा एक है मिस्टर ए, एक है मिस्टर ए, मिस्टर ए के पास हमने कहा कितने रुपए थे, 100 रुपए थे। हमने कहा मिस्टर ए ने क्या कर दिए, 50 रुपए खर्च कर दिए। मिस्टर ए ने क्या कर दिए, 50 रुपए खर्च कर दिए, ठीक है। और यदि मैं आपसे पूछूं कि मिस्टर ए के पास 50 रुपए बचे हैं, तो मिस्टर ए ने 50 रुपए खर्च कर दिए, ये बात यहां पर निश्चित रूप से सही है, मिस्टर ए के पास 50 रुपए बचे हुए होने चाहिए। लेकिन यहीं पे अगर मैं कह देता हूं कि मिस्टर ए ने केवल 50 रुपए खर्च किए, तो ये जो आपका कथन है इसको और क्या मिल जाएगी, मजबूती मिल जाएगी। यानी कि निष्कर्ष की अगर मैं बात करूं कि इसके पास 50 रुपए बचे होंगे, इस अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो इसको और भी क्या मिल जाएगी, मजबूती मिल जाएगी, और हम डेफिनेट कह पाएंगे कि हाँ डेफिनेटली, क्योंकि यहाँ पर आपको केवल शब्द देखने को मिल रहा है। तो एक केवल शब्द के जुड़ने से भी यहाँ पर आपको फर्क देखने को मिलेगा जब हम बात करेंगे पॉसिबिलिटीज की, ठीक है। तो पॉसिबिलिटीज की अगर हम बात करेंगे तो केवल के जुड़ने से यहाँ पर जो पॉसिबिलिटी है वो आपकी कैंसिल होती हुई दिखाई देगी। लेकिन जब तक यहाँ पर केवल शब्द नहीं देखने को मिल रहा है तो जो पॉसिबिलिटीज है वो आपके क्या हो जाएंगी, यहाँ पर प्रबल होती दिखाई देंगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं उत्तर की तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर आपका केवल निष्कर्ष एक क्या करता है, अनुसरण करता है, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए के तौर पर देखने को यहाँ पर यानी कि निष्कर्ष यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। क्लियर, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है।
बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो अगेन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है it is advisable to drink coffee twice every day, यानी कि ऐसा सुझाव दिया जाता है कि आपको दिन में दो बार क्या करना चाहिए, कॉफी पीना चाहिए। जब हम किसी पेय पदार्थ या इस प्रकार का हम सुझाव की बात करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है हम क्या करेंगे, मनुष्य हित के लिए हम बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं दो बार कॉफी पीना चाहिए, ऐसा एडवाइस किया जा रहा है, तो it means कि यहाँ पर जो सेंस है वो क्या डेवलप होता हुआ दिखाई दे रहा है कि ये आपके लिए स्वास्थ्यप्रद है या लाभदायक है, तभी आपको ऐसा एडवाइस किया जा रहा है। It means अगर हम बात करें पहले दिए गए कंक्लूजन की, coffee may be a healthy drink, तो ये आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। जबकि सेकंड वाले की अगर हम बात करें coffee is healthier than tea, तो ऐसा हमें कथन से कहीं पे भी ज्ञात नहीं होता है कि कॉफी ज्यादा हेल्दियर है या फिर टी ज्यादा हेल्दियर है। क्लियर। तो अगर हम बात करें यहाँ पे निष्कर्ष की, तो निष्कर्ष हो जाएगा केवल एक आपका निष्कर्ष फॉलो करता है। यदि हम ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। सेम क्वेश्चन आपका हिंदी में है तो हिंदी वाले भी यहाँ पर प्रश्न को देख सकते हैं। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, Rahul reads 20 pages a day. Rahul क्या करता है, रोजाना 20 पेजेस रीड करता है, ठीक है, 20 पन्ने पढ़ता है। यहां पर अगर हम बात करें निष्कर्ष की तो Rahul is a poor in reading, तो हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल सकते कि वह क्या है, पुअर है इसलिए 20 पन्ने पढ़ता है। इंटरेस्ट भी हो सकता है, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से वो 20 पन्ने पढ़ सकता है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, Rahul must be having exams, यानी कि राहुल के एग्जाम्स हो रहे होंगे और इस कारण से राहुल डेली 20 पेजेस पढ़ रहा है, तो ऐसा भी हमें कहीं भी दिए गए स्टेटमेंट से ज्ञात नहीं होता है। यानी कि यहाँ पर अगर हम उत्तर की बात करें तो उत्तर क्या हो जाएगा, ना तो निष्कर्ष एक ना तो निष्कर्ष दो, जो कि आपको यहाँ पर डी के तौर पर देखने को मिल रहा है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर ए। क्लियर। यानी कि ना तो आपका निष्कर्ष एक अनुसरण करता है ना तो निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो सेम क्वेश्चन आपको हिंदी में देखने को मिल रहा है। बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहां पर अगर मैं बात करूं तो बोला है कनिष्क प्राप्त उपहार से क्या है, खुश था। कनिष्क की अगर हम बात करें तो प्राप्त उपहार से खुश था। कंक्लूजन की अगर हम बात करें, कनिष्क इसलिए खुश था क्योंकि उसे उपहार पसंद आया या उसे किसी के द्वारा उपहार पाना पसंद है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर उपहार पा करके खुश था तो it means कि जो वो चाहता था या जो भी उसको उपहार में दिया गया था कहीं ना कहीं उसकी यूटिलिटी थी, उसे पसंद आया होगा, तभी वो क्या था, खुश था। तो पहला अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो ये आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, यानी कि फॉलो करेगा। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, कल कनिष्क का जन्मदिन था, तो जरूरी नहीं कि आपको केवल और केवल जन्मदिन के उपलक्ष्य पे ही क्या मिले, उपहार मिले।
भाई लोग बहनों को रक्षाबंधन पे भी उपहार देते हैं। क्लियर। और जैसा कि हम लोग रीजनिंग की बात कर रहे हैं तो रीजनिंग में कभी भी नाम से जेंडर डिसाइड नहीं होता है, तो हो सकता है ये राखी का उपहार हो किसके लिए, कनिष्क के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। आंसर की यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं। आंसर की यदि मैं बात करूं तो क्या हो जाएगा, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है, जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए में। बात करेंगे अगले एग्जाम की। Only the intelligent students can pass the examination. John passed the examination, it means John definitely क्या होगा, एक इंटेलिजेंट, क्योंकि यहाँ पर आपको शब्द देखने को मिल रहा है क्या, ओनली, यानी कि जो इंटेलिजेंट है केवल वही क्या करेगा, एग्जामिनेशन को पास करेगा। और जॉन ने एग्जामिनेशन अगर पास किया तो डेफिनेटली जॉन क्या होगा, इंटेलिजेंट, जीनो, सॉरी जॉन नहीं है जीनो है, तो जीनो क्या होगा, इंटेलिजेंट स्टूडेंट होगा। ये बात यहाँ पर बिल्कुल क्या फिक्स है, Jino is an intelligent student. तो पहला तो यहाँ पर क्या है, करेक्ट है। और अगर हम बात करें Jino is a good human being, तो ये हम यहाँ पर डेफिनेट तौर पे नहीं कह सकते, यानी कि अगर हम बात करें कंक्लूजन की तो कंक्लूजन हो जाएगा only conclusion one follows. Option की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला सेम क्वेश्चन आपको यहाँ पर हिंदी में देखने को मिल रहा है, तो आप लोग चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं यहाँ पर स्क्रीन से हट जा रहा हूँ। चलिए बात करेंगे यहाँ पर अगले पूछे गए प्रश्न की, लेकिन इस बार प्रश्न को हम लोग हिंदी में देखेंगे। प्रत्येक सोमवार क्या होता है, कार्य दिवस होता है। प्रत्येक सोमवार आपका कार्य दिवस होता है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर शब्द देखने को मिल रहा प्रत्येक, और अगर यहीं पर आपको शब्द देखने को मिलता केवल, तो दोनों में फर्क है। दोनों के फर्क को समझिए, मैं बार बार आपको लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस को समझाता आ रहा हूं। बोला जा रहा प्रत्येक सोमवार कार्य दिवस है, आज कार्य दिवस है। It means यहां पर अगर बोला जाता केवल सोमवार कार्य दिवस है और बोला जा रहा आज अगर कार्य दिवस है, तब हम निश्चित तौर पे बोल सकते थे आज सोमवार है। लेकिन यहां हम निश्चित तौर पर नहीं बोल सकते कि आज सोमवार है। सोमवार कार्य दिवस होता है, इसका मतलब ये कतई नहीं है कि बाकी के जो दिवस हैं वो कार्य दिवस नहीं है। क्लियर। दूसरे की अगर हम बात करें, आप अच्छे हैं, इसका कतई मतलब ये नहीं होता कि सामने वाला खराब है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें यहाँ पर केवल सोमवार कार्य दिवस है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ऐसा हमें कहीं भी स्टेटमेंट से ज्ञात नहीं हो रहा। यानी कि अगर हम उत्तर की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा ना तो निष्कर्ष एक और ना निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। डी वाला आपको दिया गया ऑप्शन नंबर डी में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। ये तो हो गई बात स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन की। अगला हम देखते हैं प्रश्न आपको किस टॉपिक से देखने को मिल रहा है। तो अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पर आपको आर्ग्यूमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। और जब हम आर्ग्यूमेंट पर बेस्ड क्वेश्चंस को बनाते हैं तो किसी भी एक दिए गए कथन को हम फेवर करते हैं या हम उसके अगेंस्ट में जाते हैं। कथन को अगर हम फेवर कर रहे हैं तो वो भी आपका एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट हो सकता है, कथन के अगर हम अगेंस्ट में जा रहे हैं तो वो भी आपका एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट हो सकता है। कभी आप लोगों ने अगर डिबेट वगैरह में पार्टिसिपेट किया होगा तो वहां पर हम क्या करते हैं, I am in pro of, I am in cons of, यानी कि क्या होते हैं, हम कई लोग किसी एक टॉपिक के फेवर में होते हैं और कुछ लोग क्या होते हैं उस टॉपिक के अगेंस्ट में होते हैं। जो फेवर में होते हैं वो अपने तर्क देते हैं और जो अगेंस्ट में होते हैं वो अपने तर्क देते हैं। दोनों के ही तर्क सही हो सकते हैं, दोनों के ही तर्क गलत हो सकते हैं। तो जो तर्क फेवर में है वो भी आपका यहाँ पर प्रबल हो सकता है, जो तर्क अगेंस्ट में है वो भी यहाँ पर प्रबल हो सकता है, बशर्ते उसका एक वैलिड रीजन यहाँ पर मेंशन किया जाना चाहिए। क्लियर? तो I hope कि यहाँ पर आपको बात समझ में आई होगी। जब हम क्या करेंगे, आर्ग्यूमेंट पर बेस्ड क्वेश्चंस को बना रहे होंगे तो दिए गए कथन को हम फेवर भी कर सकते हैं और उसके अगेंस्ट में भी जा सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ हमारे पास क्या होना चाहिए, उसका एक वैलिड रीजन होना चाहिए। क्लियर? तो अगर हम बात करें यहाँ पर पहले प्रश्न की, तो बोला जा रहा है क्या स्कूल क्षेत्र में भोजन गृह यानी कि कैंटीन होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें सबसे पहले फेवर में कि हाँ तो क्यों, <clears throat> तो यहां पर आपको देखने को मिल रहा हाँ, कुछ छात्रों और कर्मचारियों के लिए प्रतिदिन अपने घर से खाना लाना असुविधाजनक होता है। तो अगर हम बात करें स्कूल की तो बहुत सारे ऐसे भी वहां पर कर्मचारी होते हैं जो कि क्या उस लोकल जगह से, उस लोकल एरिया से बिलोंग नहीं करते हैं, बाहर से आकर के जॉब्स वगैरह कर रहे होते हैं। तो उनके लिए अगर हम बात करें तो अर्ली मॉर्निंग उठ करके भोजन बनाना, प्रिपेयर करना कई बार कठिन कार्य हो जाता है। इसी प्रकार अगर हम बात करें बच्चों के लिए भी, कई बार पेरेंट्स के लिए, मान लीजिए अगर कोई एक न्यूक्लियर फैमिली का बच्चा है जो कि एक न्यूक्लियर फैमिली में रह रहा है और वहां पर किसी अगर अभिभावक की मान लेते हैं तबीयत खराब है और वो असमर्थ है क्या सुबह का नाश्ता तैयार करने के लिए, तो हो सकता है कि अगर वहां पर कैंटीन हो तो बच्चे को किसी प्रकार की असुविधा ना हो या अभिभावकों को किसी प्रकार की असुविधा ना हो। तो अगर इसके हम तर्क की बात करें तो बोला जा रहा हाँ, कुछ छात्रों और कर्मचारियों के लिए प्रतिदिन अपने घर से खाना लाना असुविधाजनक होता है। तो कई बार अगर हम बात करें कैंटीन के होने से उनके लिए एक सुविधा भी हो जाती है। तो बिल्कुल हम इस यहाँ पर तर्क के साथ में जा सकते हैं। अगले यदि मैं तर्क की बात करूं तो बोला जा रहा नहीं, तो ऐसा नहीं तो कि नहीं है तो इसको हम डिनाई कर देंगे, इसका भी हम क्या देखेंगे, एक वैलिड रीजन देखेंगे। अगर एक वैलिड रीजन होगा तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, तर्क प्रबल हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें नहीं, स्कूल के क्षेत्र में भोजन गृह कैंटीन नहीं होना चाहिए, तो ये वही बात कह रहा है कि नहीं होना चाहिए, लेकिन क्यों नहीं होना चाहिए ऐसा इसने बिल्कुल भी यहाँ पर मेंशन नहीं किया। ठीक है, नहीं होना चाहिए लेकिन रीजन भी तो बताए, और जहां रीजन नहीं है तो वो तर्क कभी आपका प्रबल हो ही नहीं सकता। यानी कि आंसर की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, only argument one is strong, केवल तर्क एक क्या है यहाँ पर मजबूत है। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है क्या लैपटॉप डेस्कटॉप से बेहतर होते हैं, ये एक प्रश्न है। बात करेंगे हाँ की भी और बात करेंगे नहीं की भी। हाँ की यदि हम बात करें तो उन्हें कहीं भी ले जाया जा सकता है, तो ऑब्वियस सी बात है पोर्टेबल है, तो ऑब्वियस सी बात है सुविधाजनक भी होंगे, जबकि हम डेस्कटॉप को हर जगह लेकर के कैरी करके नहीं चल सकते, यानी कि ये तर्क बिल्कुल यहाँ पर आपको सही दिखाई दे रहा है। ठीक है, नेक्स्ट वाले की अगर हम बात करें नहीं, वे निम्न विन्यास कॉन्फ़िगरेशन के होते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है no they are of low configuration. तो अगर हम बात करें लैपटॉप्स की तो लैपटॉप्स भी आपको बेहतरीन कॉन्फ़िगरेशंस के साथ में मार्केट में अवेलेबल हैं। तो अगर हम बात करें तो हम इस बेसिस पर बिल्कुल भी यहाँ पर कंपेयर नहीं कर सकते कि डेस्कटॉप जो है वो बेहतर कॉन्फ़िगरेशन के साथ में आता है, जबकि लैपटॉप की अगर हम बात करें तो हमको बेहतर कॉन्फ़िगरेशन में नहीं मिलता है। यानी कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो तर्क है, ठीक है, इन्होंने कारण तो दिया लेकिन वो जो कारण है वो वैलिड रीजन नहीं है इसके डिनायल का, इसलिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, only argument one is strong. Clear. Next one अगर हम बात करें यहाँ पर प्रश्न की तो बोला should religion be taught in schools, क्या धर्म के बारे में स्कूल में पढ़ाया जाना चाहिए। तो तर्क की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है yes religion binds students together, और बोला जा रहा है no it develops hatred in students. ठीक है, हिंदी की भी हम यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं, जिन विद्यार्थियों को यहाँ पर कठिनाई हो रही तो हिंदी में भी प्रश्न देख सकते हैं। हाँ, धर्म छात्रों को एक साथ जोड़ता है और नहीं यह छात्रों में द्वेष पैदा करता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर पहले आर्गुमेंट की तो आपको वो गाना तो याद ही होगा कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। और इवन मैं अपनी भी बात करूं तो जिस परिवेश में मैं रहता हूं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी एक रिलीजन है तो वो किसी भी तरीके का हेट्रेड या द्वेष की भावना पैदा करेगा। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पर नहीं, जो आपको दिया गया है कि क्यों नहीं होना चाहिए, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्ट्रांग आर्गुमेंट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो तर्क दिया जा रहा है ये वैलिड तर्क नहीं है। इवन अगर हम बात करें तो धर्म क्या करता है, आपके मोरल वैल्यूज को भी डेवलप करता है, फिर आप किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो केवल तर्क क्या हो जाएगा, एक यहाँ पर प्रबल हो जाएगा। कुछ लाइनें मुझे याद आ रही थी लेकिन एग्जैक्टली मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ। कन्हैया के घर में सेवैयों की दावत, अगर आप में से किसी भी विद्यार्थी को इन पंक्तियों को आपने सुना हो या आपको याद हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है should women entrepreneurs be encouraged, यानी कि अगर हम बात करें महिला उद्यमियों को क्या किया जाना चाहिए, बढ़ावा दिया जाना चाहिए। तो यहां पर अगर हम तर्क एक की बात करें हाँ, वे कई युवा लड़कियों और महिलाओं को प्रेरित करेंगी। तो ऑब्वियस सी बात है कि हम क्या होते हैं, इंस्पायर्ड होते हैं जब हम किसी व्यक्ति विशेष को या समूह विशेष को जब हम देखते हैं किसी काम को करते हुए, तो हमें भी क्या मिलती है, इंस्पिरेशन मिलती है कि अगर एक सामने वाला बंदा उस काम को कर सकता है तो मैं क्यों नहीं। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर अगर महिला उद्यमी को हम प्रोत्साहित करेंगे तो जो साथ साथ दूसरी लड़कियां हैं, जो महिलाएं हैं समाज में, उनको भी क्या मिलेगी, प्रेरणा मिलेगी कि वो भी इस प्रकार के काम को कर सकती हैं। तो यहाँ पर अगर हम तर्क की बात करें तो बिल्कुल एक वैलिड तर्क है। अगर हम नेक्स्ट वन की बात करें तो हाँ, वे देश के औद्योगिक विकास में मदद करेंगी। तो ऑब्वियस सी बात है अगर हम देश के औद्योगिक विकास की बात करें, क्योंकि अगर एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ेगी तो ऑब्वियस सी बात है औद्योगिकीकरण भी आपका बढ़ेगा और देश के औद्योगिक विकास में भी उनकी क्या होगी, एक सहभागिता होगी। यानी कि यहाँ पर आपका जो तर्क दो है वो भी क्या है, प्रबल है। यानी कि अगर हम यहाँ पर उत्तर की बात करें तो यदि 1 और 2 दोनों प्रबल है तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी, जिसमें आपको दिया गया है यदि तर्क 1 और 2 दोनों क्या है, प्रबल है। क्लियर। नेक्स्ट यदि यहाँ पर मैं क्वेश्चन की बात करूं, should girls learn martial arts like karate, ठीक है। आर्ग्यूमेंट 1 की अगर हम बात करें, yes it will help them to defend themselves from rogues. इसका मतलब यानी कि वो अपनी क्या कर सकती हैं, आत्मरक्षा के लिए इस स्किल का इस्तेमाल कर सकती हैं। किसके अगेंस्ट, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि बदमाशों से उन्हें बचाने में, उनकी आत्मरक्षा में ये क्या करेगा, सहायता करेगा। तो पहला अगर हम तर्क की बात करें तो बिल्कुल यहां पर आपको सही होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, नहीं वे पढ़ाई में अपनी रुचि खो देंगी। तो अगर हम बात करें तो मार्शल आर्ट सीखने से या इस प्रकार की स्किल को सीखने से पढ़ाई में वो अपनी रुचि खो देंगी, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ठीक है, अगर आप किसी एक फील्ड में इंटरेस्टेड हैं तो इसका बिल्कुल मतलब नहीं कि दूसरे फील्ड में आपका जो इंटरेस्ट है वो आप खो देंगे या कम हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तर्क दो की, तो तर्क दो यहाँ पर आपका प्रबल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। यानी कि अगर मैं उत्तर की बात करूं तो यहाँ पर हो जाएगा कि यदि केवल तर्क एक प्रबल है, यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अब हम लोग यहाँ पर सिलॉक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे, जो कि सिलॉक्स से रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि बहुत ज्यादा बेसिक कॉन्सेप्ट्स की हम लोग यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे, सीधे सीधे हम लोग प्रश्नों को हल करने के लिए अप्रोच की बात करेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर पहले प्रश्न की, पंजाब पुलिस एसआई 2017 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। हमें क्या करना होता है, दिए गए स्टेटमेंट्स के लिए फिलहाल हम लोग यहाँ पर वेन डायग्राम मेथड को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। तो दिए गए स्टेटमेंट्स के लिए हम लोग वेन डायग्राम बनाएंगे और उन वेन डायग्राम्स के आधार पर क्या करेंगे, निष्कर्षों का चयन करेंगे कि कौन से निष्कर्ष आपके दिए गए स्टेटमेंट्स का अनुसरण करते हैं और कौन से स्टेटमेंट्स आपके दिए गए निष्कर्षों का अनुसरण नहीं करते हैं।
तो अगर हम बात करें यहाँ पर पहले दिए गए कथन की, तो बोला सम बॉक्सेस are dogs, और मैंने सिलॉक्स के लिए पहले ही बता रखा है कि सिलॉक्स को सीखने और समझने का क्राइटेरिया क्या है कि आपको अपना दिमाग नहीं लगाना होता है, जो भी बातें आपको स्टेटमेंट में दी गई है उसी को क्या मानना होता है, सर्वोपरि मान लेना होता है। अगर बोल दिया कि सभी घोड़े गधे हैं तो मान लो भाई सभी घोड़े गधे हैं। सभी चींटियां हाथी हैं तो आप मान लो कि सभी चींटियां क्या हैं, हाथी हैं। अपना दिमाग लगाओगे चींटी कब से हाथी होने लग गई तो फिर हो चुका, फिर आप सिलॉक्स नहीं सीख पाओगे। जबकि अगर हम बात करें लॉजिकल वेन डायग्राम की तो इसके जस्ट अपोजिट है। लॉजिकल वेन डायग्राम आपके क्या होता है, पूर्व ज्ञात तथ्यों पर या फिर यूनिवर्सल ट्रुथ पर आधारित होता है और उसके हिसाब से आपको वेन आरेखों का चयन करना होता है। और आपको यहाँ पर दोनों ही टॉपिक्स पढ़ने हैं तो इसलिए थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, लेकिन जैसे जैसे आप प्रश्नों का अभ्यास करते जाएंगे ये डाउट भी आपके क्लियर होते चले जाएंगे। चलिए, सम बॉक्सेस are dogs की अगर हम बात करें, अगर ये हो गए बॉक्सेस तो ये हो जाएंगे आपके dogs. All dogs are pens, सारे के सारे डॉग्स क्या है, पेन है। तो देख लो भाई यहाँ पर कुत्ता भी क्या होता नजर आ रहा है, पेन नजर आ रहा है। बॉक्स क्या होता नजर आ रहा है, कुत्ता बनता हुआ नजर आ रहा है। सम बॉक्सेस are pen, कुछ बॉक्सेस क्या है, पेन है, यानी कि ये बात एटलीस्ट ये वाला हिस्सा जो है डॉग का कॉमन पार्ट है वो डेफिनेटली क्या होगा, पेन होगा। यानी कि पहला कंक्लूजन यहाँ पर आपका क्या है, फॉलो होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगले अगर हम कंक्लूजन की बात करें, सम पेन्स are boxes, कुछ पेन क्या है यहाँ पर, बॉक्सेस है, ये भी आपका कंक्लूजन यहाँ पर अनुसरण करता हुआ आपको देखने को मिल रहा है स्ट्रक्चर में ही। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, सम पेन्स are dogs, कुछ पेन क्या है, डॉग। ऑब्वियस सी बात है कि सारे के सारे डॉग्स अगर पेन है तो पेन का कुछ हिस्सा तो डॉग ऑक्यूपाई करेगा ही करेगा, यानी कि सम पेन्स are dogs, ये भी आपका सही हो जाएगा। ऑल पेन्स are dogs, यानी कि जब हम बात करते हैं सभी पेन क्या है, डॉग है, तो ये क्या हो जाएगा, कांट से। कांट से का मतलब जब हम लोग डिटेल में सिलॉक्स पढ़ेंगे तो वहां पर जानेंगे कि कांट से मैं क्यों बोल रहा हूँ, डायरेक्टली मैं इसको डिनाई क्यों नहीं कर रहा हूँ कि सभी पेन डॉग नहीं है। तो इसको जब हम लोग सिलॉक्स को डिटेल में कवर करेंगे तो वहां पर जानेंगे। अभी के लिए फिलहाल अगर मैं बात करूं प्रश्न के उत्तर की तो 1, 2 और 3 क्या करते हैं, फॉलो करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे next question, MP police SI 2016 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, ऑल मेन are buckets, सारे के सारे मेन क्या है, बकेट है। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं, सम बकेट्स are cosmonauts, ठीक है, अगर हम बात करें कुछ बकेट्स क्या है, कुछ बाल्टियां अंतरिक्ष यात्री हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका कॉस्मोनॉट्स। इसके बाद अगर हम बात करें तो ऑल कॉस्मोनॉट्स are married, ये हो जाएंगे आपके मैरिड। तो यहां पर ये था आपका मैन और ये हो जाएगा आपका मैरिड। बात करते हैं कंक्लूजन की, तो बोल रहा है सम बकेट्स are married, कुछ बकेट्स क्या है, मैरिड है। तो आप देख सकते हैं ये जो बकेट्स का कॉमन एरिया है एटलीस्ट ये मैरिड का पार्ट होगा, यानी कि पहला वाला बिल्कुल सही है। All men might not be married, समझिए बात को, माइट not be married यानी कि पूरे के पूरे अगर हम मेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है माइट not be, सभी आदमी शादीशुदा नहीं हो सकते। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा सकते, यानी कि पॉसिबिलिटी, तो हो भी सकता है कि मेंस का पार्ट मैरिड हो और हो भी सकता है कि मेंस का पार्ट मैरिड ना हो। तो बिल्कुल यहाँ पर यह भी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट कंक्लूजन देखने को मिलेगा। जब हम बात करते हैं पॉसिबिलिटी की, तो जिन निष्कर्षों के बारे में हमें कथन से ज्ञात नहीं होता उन निष्कर्षों की जब हम चर्चा करेंगे, यानी कि जितने उनके होने की संभावना है उतने उनके ना होने की संभावना है, तो पॉसिबिलिटी के केस की अगर हम बात करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर अगर हम उत्तर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, if both conclusion 1 and 2 follows। ठीक है, बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। ऑल गन्स are roses, सारे के सारे गन्स क्या हैं, रोजेज हैं। सम रोजेज are newspapers, कुछ रोजेज क्या है यहाँ पर, न्यूज़पेपर्स हैं। आगे की अगर हम बात करें तो सम न्यूज़पेपर्स are butter. ठीक है, तो कुछ न्यूज़पेपर क्या है, बटर है। बात करेंगे कंक्लूजन की, all roses might be butter, सारे के सारे रोजेज की अगर हम बात करें तो ये बटर हो सकते हैं। तो मैं इसको बोलूंगा सही और आप बोलोगे कि ये सर कैसे सही हो सकता है। चलिए आपकी भी समस्या का हम समाधान कर देते हैं। अगर मैं बात करूं इसी गिवन स्टेटमेंट की, all guns are roses, some roses are newspapers और सम न्यूज़पेपर्स are butter की, तो ध्यान दीजिए इसको हम और किस प्रकार से बना सकते थे, मैं क्या बोल रहा हूं, बना सकते थे। ये हो जाएगा आपका एन, और बोला गया है कि कुछ एन क्या है, बी है। क्लियर, यानी कि कुछ अगर हम बात करें न्यूज़पेपर क्या है, बटर है। अब ध्यान दीजिए, तो यहाँ पर बोला जा रहा है all roses might be butter, सारे के सारे रोजेस क्या हो गए यहाँ पर बटर आपको देखने को मिल रहे हैं। अब अगर हम ध्यान दें, जब हम क्या करेंगे स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे, तो अगर हम देखें यहाँ पर तो क्या सारे के सारे स्टेटमेंट्स यहाँ पर एग्जिस्ट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, इसकी हम चर्चा करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पर गिवन स्ट्रक्चर से पूछूं ऑल गन्स are roses, तो क्या ये बात सही होती हुई दिखाई दे रही, तो आप कहेंगे बिल्कुल सही होती हुई दिखाई दे रही है। फिर यदि मैं आपसे पूछूं सम रोजेज are newspapers, कुछ रोजेस क्या है न्यूज़पेपर से, बताओ रोजेस का कुछ हिस्सा न्यूज़पेपर है कि नहीं है, तो आप कहेंगे ये भी बात बिल्कुल सही होती हुई दिखाई दे रही है। और नेक्स्ट वन अगर मैं पूछूं some newspapers are butter, newspaper का कुछ हिस्सा बताओ बटर बनता हुआ दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा, तो आप कहोगे सर बिल्कुल दिखाई दे रहा है। It means अगर हम बात करें तो दिए गए स्टेटमेंट्स के लिए ये भी आपका स्ट्रक्चर बनाया जा सकता था, ये आपका क्या एक पॉसिबल स्ट्रक्चर है। और मैंने कहा कि जब दिए गए कथनों से किन्हीं दो एलिमेंट्स के बारे में हमें रिलेशनशिप की जानकारी नहीं दिखाई देगी, तो जितना उनके रिलेशन होने की संभावना है उतने उनके बीच रिलेशन ना होने की भी संभावना है। हालांकि रिलेशन की अगर हम बात करें तो नो का भी रिलेशन होता है, ऑल का भी रिलेशन होता है। तो जिस प्रकार से उनके no, all, some, some not के रिलेशन होने की संभावना, उसी प्रकार उनके रिलेशन के ना होने की भी संभावना। और जैसा कि यहाँ पर आपको शब्द क्या दिखने को मिल रहा सकते हैं, यानी कि पॉसिबिलिटी की बात करी जा रही, तो ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा।
आगे की अगर हम बात करें, कुछ बंदूकें निश्चित ही अखबार है, यानी कि अगर हम बात करें some guns are definitely newspaper, तो यहाँ पर गन्स के अगर हम पार्ट की बात करें तो वो न्यूज़पेपर का हिस्सा हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, तो डेफिनेटली हम यहाँ पर नहीं बोल सकते, इसलिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो सिलॉक्स का भी आप देख सकते हैं कि अलग अलग स्टेट लेवल के एग्जाम्स में जो सिलॉक्स का लेवल है वो आपको बेहतरीन लेवल देखने को मिलेगा। यदि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट की समझ नहीं है, यदि आपने प्रश्नों का अभ्यास नहीं किया है, तो आप स्ट्रगल कर सकते हैं आपके एग्जाम में। क्लियर। तो यहाँ पर यदि मैं उत्तर की बात करूं तो उत्तर क्या हो जाएगा, if only conclusion one follows, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। एमपी पुलिस एसआई 2016, अगेन आपको एमपी पुलिस एसआई पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। सम पेबल्स are sand, कुछ पेबल्स क्या है, सैंड है। ऑल सैंड are dunes, सारे के सारे सैंड्स क्या है, डून्स है। फिर अगर मैं बात करूं ऑल डून्स are camels, सारे के सारे डून्स क्या है, कैमल्स है। ठीक है, ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। बात करेंगे हम कंक्लूजन की, तो यहां पर बोला जा रहा है all pebbles are definitely camels, तो यानी कि सारे के सारे पेबल्स की अगर हम बात करें तो वो निश्चित रूप से कैमल्स होंगे, तो ऐसा हम बिल्कुल भी नहीं बोल सकते, यानी कि जो रिमेनिंग पार्ट है पेबल्स का वो कैमल का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, तो ये हो जाएगा आपका गलत। All sands are definitely camel, यानी कि अगर हम बात करें सभी सैंड के डेफिनेटली कैमल की, तो ये आपका डेफिनेटली ट्रू हो जाएगा। कैसे, तो यहां पर समझ लीजिए, जब हम बात करते हैं ऑल ए आर बी की, जब हम बात करते हैं ऑल बी आर सी की, तो जब हम यहाँ पे क्या करते हैं, अंदर से बाहर की ओर मूव करते हैं, तो अगर हम बोलेंगे ऑल ए आर सी तो ये भी आपका यहाँ पर ट्रू हो जाएगा, और अगर हम बोलेंगे सम ए आर सी तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। यानी कि जब हम अंदर से बाहर की ओर यहाँ पर मूव ऑन करेंगे तो ऑल भी करेक्ट होगा और सम भी करेक्ट होगा। और जब हम बाहर से अंदर की ओर यहाँ पर क्या करेंगे, मूव ऑन करेंगे, तो अगर हम बोले यहाँ पर ऑल सी आर ए तो हम इसको बोलेंगे कांट से, और जब हम बात करेंगे किसकी, सम सी आर ए की, तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्रू हो जाएगा। It means जब हम क्या करते हैं, बाहर से अंदर की ओर मूव ऑन करेंगे या बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर मूव ऑन करेंगे, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ऑल जो है वो हो जाएगा आपका कांट से, जबकि जो सम है वो क्या हो जाएगा आपका ट्रू हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका कांट से। क्लियर। तो इसको आप नोट डाउन करके लिख सकते हो। और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि सारे के सारे सैंड क्या है, डून्स, और सारे के सारे डून्स क्या है, कैमल्स है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। ऑल टाइज are belts, सारे के सारे टाइज क्या है, बेल्ट है। फिर अगर हम बात करें ऑल बेल्ट्स are buckles, सारे के सारे बेल्ट्स क्या है, बकल्स है, ये हो जाएगा आपका बेल्ट। आगे की अगर हम बात करें ऑल बकल्स are socks, ये क्या है? सॉक्स। कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है ऑल सॉक्स are buckles, सारे के सारे सॉक्स जो है वो क्या है? बकल्स। यानी कि आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, छोटे बड़े वाले सर्कल से कहाँ जा रहे हैं, छोटे सर्कल की ओर आप मूव ऑन कर रहे हैं। यानी कि यहाँ पर अगर हम बात करें ऑल का, तो अभी अभी मैंने बताया हम लोग क्या बोलेंगे, कांड से, यानी कि ये वाला हम बोलेंगे कांड से, यानी कि अनुसरण नहीं करता। आगे की यदि मैं बात करूं ऑल बकल्स are belts, सारे के सारे जो बकल्स है फिर से आप देख सकते हैं आप बड़े सर्कल से कहाँ जा रहे हैं, छोटे सर्कल की ओर जा रहे हैं, यानी कि इस बार भी आपका ऑल वाला फॉलो नहीं करेगा। ऑल बेल्ट्स are ties, फिर से आप क्या कर रहे हैं, बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर मूव ऑन कर रहे हैं, यानी कि ये वाला भी आपका फॉलो नहीं करेगा। लेकिन जब हम बात करते हैं ऑल टाइज are socks, तो आप देख सकते हैं आप छोटे वाले सर्कल से कहाँ जा रहे हैं, बड़े वाले सर्कल की तरफ जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपका ऑल भी ट्रू हो जाएगा और सम भी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। यानी कि उत्तर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, if only conclusion 4 follows, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। स्टेटमेंट में दिया गया है ऑल मैन are parrots, यानी कि सभी आदमी क्या है, तोते हैं। देख लो आदमियों को क्या बना दिया गया, तोता। यहाँ पर रीजनिंग है, ये सिलॉग्स है, कुछ भी हो सकता है, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। आदमियों को तोता बना दिया गया है, सभी आदमी क्या है, तोते हैं, तो ये हो गए आपके आदमी, और सभी के सभी आदमियों को यहाँ पर तोता बना दिया गया है, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें, कुछ तोते क्या है, कौवे हैं, तो ये हो गए आपके कुछ तोते कौवे। इसके बाद अगर हम बात करें तो सभी कौवे क्या है, मुर्गियां हैं, तो देख लो भाई यहाँ पर कौवे आपको मुर्गियां बनते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। बात करेंगे यहाँ पर हम किसकी, निष्कर्षों की। निष्कर्ष की जब हम बात करते हैं तो कुछ आदमी मुर्गियां हैं, तो बताओ कुछ आदमी मुर्गियां यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें आदमी का जो पार्ट है वो मुर्गियों में हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, जबकि यहाँ पर आपको पॉसिबिलिटी के रूप में कंक्लूजन देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पर आपको डायरेक्ट ही स्टेटमेंट में पूछा गया, अगर यही पूछा गया होता कुछ आदमी मुर्गियां हो सकते हैं तो वहां पर हम इसको क्या बोलते, ट्रू बोलते। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टली आपसे पूछा गया कुछ आदमी मुर्गियां हैं, तो यहाँ पर हम कह नहीं सकते, यानी कि पहला वाला आपका अनुसरण नहीं करेगा। दूसरे वाले की यदि हम बात करें, कोई आदमी मुर्गी नहीं है, यानी कि कोई आदमी मुर्गी नहीं। अब समझिए, अगर हम बात करें तो एमपी सूबेदार एंड एसआई 2017 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। यदि मैं इस बॉटल की बात करूं, मैंने कहा ये एक पानी की क्या है, बॉटल है, ठीक है। मैंने कहा ये पानी की एक बॉटल है, और मान लेते हैं कि इस बॉटल में पानी है या नहीं इसकी जानकारी मैं आपको ना दूं, ठीक है। और मैंने कहा ये एक पानी की बॉटल है, और एक बार मैं आपसे कहूं कि बॉटल में कुछ पानी है, एक बार मैंने आपसे कहा बॉटल में कुछ पानी है, तो आप क्या बोलेंगे कि हो सकता है। यानी कि अगर हम बात करें बॉटल में मैंने कहा कुछ पानी है, तो आप क्या कहेंगे, हो सकता है कि भाई इसमें कुछ पानी हो। क्यों? क्योंकि मैंने आपको केवल पानी की बॉटल है इसकी जानकारी दी, इसमें पानी है या नहीं इसकी जानकारी मैंने आपको नहीं दी। तो एक बार मैंने आपको कहा कि इसमें कुछ पानी है, यानी कि बॉटल का जो कुछ हिस्सा है वो क्या है, भरा है, तो आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता है। आप क्या बोलोगे, हो सकता है, डेफिनेट आप नहीं बोल पाओगे। दूसरा, मैं यदि आपसे बोलूं कि बॉटल पूरी की पूरी क्या है, खाली है, मैंने कहा बॉटल पूरी की पूरी खाली है, तो आप कहेंगे हो सकता है, बिल्कुल ये भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि एक पानी की बॉटल है, इसमें पानी है या नहीं है ये बात हमको नहीं पता है। क्लियर? तो मैंने कहा इसमें कुछ पानी है तो आप कहेंगे हो सकता है, मैंने कहा बॉटल पूरी खाली तो आप कहेंगे हो सकता है। अब बताइए कि क्या दोनों बातें एक साथ गलत हो सकती हैं, ये आपको बताना है। तो आप में से कुछ विद्यार्थी कहेंगे कि सर बॉटल पूरी भरी हुई तो कुछ पानी है वो भी गलत हो गया, कुछ पानी है वो भी गलत हो गया, और पूरी खाली है वो भी क्या हो गया, गलत हो गया। क्यों? क्योंकि बॉटल पूरी भरी है। तो भैया अगर बॉटल पूरी भरी है, बॉटल 100% फिल है, अगर मैं बोलूंगा बॉटल 10% फिल है, तो ये बात क्या, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि बॉटल केवल 10% भरी है, केवल कुछ हिस्सा बॉटल का भरा, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ बॉटल का कुछ हिस्सा भरा। अगर बॉटल 100% फिल है तो यहाँ पर अगर मैं बोलूंगा 10% part of bottle is filled with water, तो ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यानी कि बॉटल के 10% अगर हम भाग की बात करें वह पानी से भरा हुआ है, तो ये बात भी क्या हो जाएगी, 100% ट्रू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर 100% है तो 10% डेफिनेटली होगा ही होगा। तो दोनों बातों की अगर हम बात करें तो आप हमको दोनों बातों को एक साथ गलत करके दिखाइए कि ना तो बॉटल में कुछ पानी हो और ना तो बॉटल खाली हो। तो आप कहेंगे सर ये कैसे असमंजस में डाल दिया, यानी कि ये तो संभव ही नहीं कि बॉटल पूरी खाली भी ना हो, यानी कि बॉटल आपकी पूरी खाली हो जाए और बॉटल में कुछ पानी भी हो, तो दोनों बातें एक साथ संभव नहीं। या तो बॉटल में अगर कुछ पानी होगा तो बॉटल पूरी खाली नहीं होगी, और अगर बॉटल पूरी खाली होगी तो बॉटल में कुछ पानी है, ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। तो I hope कि आप मेरे कहने का मतलब समझ गए होंगे। यानी कि अगर मैं बात करूं इस प्रश्न की, तो यहाँ पर बोला जा रहा सम मैन are हैन, कुछ मैन क्या है, कुछ आदमी क्या है, यहाँ पर मुर्गियां हैं। तो यदि आदमियों का कुछ हिस्सा मुर्गियां हो गया तो कोई आदमी मुर्गियां नहीं है, ये बात गलत हो जाएगी। और यदि आपका कोई आदमी मुर्गियां नहीं है, ये बात सही हो गई, तो कुछ आदमी मुर्गियां हैं, ये बात गलत हो जाएगी। यानी कि दोनों बातें एक साथ गलत नहीं हो सकती, इसलिए यहाँ पर जो उत्तर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यानी कि या तो निष्कर्ष एक या निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, दोनों बातें एक साथ यहाँ पर गलत नहीं हो सकती। क्लियर? तो यहाँ पर आप लोग नोट करके लिख लेंगे। जब हम बात करते हैं किसके, आइदर केस की, तो यहाँ पर सब्जेक्ट और प्रेडिकेट सेम होते हैं। यहाँ पर आपको मैन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर हैन, यहाँ भी आपको मैन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको हैन देखने को मिल रहा है। क्लियर? सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम होंगे। नो का आपका किसके साथ में बनेगा, सम के साथ में बनेगा। सम not का किसके साथ में बनेगा, ऑल के साथ बनेगा। सम not की जब हम बात करते हैं, सम not और ऑल का भी बनता है आइदर केस। ठीक है, जब दोनों कांड से होंगे तो इनका भी अदर केस बनेगा, लेकिन यहां पर आपको ध्यान क्या देना है, सीक्वेंस should be same. यहां पर अगर हम बात करें तो सीक्वेंस should be same, यानी कि क्रम इनका सेम होना चाहिए। जब अगर हम यहाँ पर हैंड्स रख दें, ठीक है, और यहाँ पर अगर हम मैन रख दें और नीचे वाला एज it is रहने दें, सीक्वेंस इनका बदल दे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जब हम सम, नॉट और ऑल का क्या बनाएंगे, आइदर केस बनाएंगे, तो यहाँ पर सीक्वेंस पर आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। क्लियर? यानी कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको आइदर और पर बेस्ड आइदर और कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। क्लियर? बात करेंगे अगले प्रश्न की। एमपी सूबेदार एंड एसआई 2017, यहाँ पर बोला जा रहा है ऑल विंडोज are houses, सारे के सारे जो विंडोज हैं वो क्या हैं, हाउसेज हैं। आगे की अगर हम बात करें ऑल हाउसेज are chairs, सारे के सारे हाउसेज क्या हैं, चेयर्स हैं। सम विंडोज are chairs, यानी कि अगर हम बात करें छोटे सर्कल से बड़े सर्कल की ओर जाएंगे तो सम भी ट्रू होगा, ऑल भी ट्रू होगा, तो पहला वाला हो गया true. Some chairs are windows, जब हम बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर जाएंगे तो सम वाला क्या होता है, ट्रू होता है, जबकि ऑल वाला क्या होता है, can't say. All chairs are windows की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा कांट से। उत्तर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, only conclusion 1 and 2 follow, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है। क्लियर? चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। यूपीएसआई 2021 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। बात करेंगे स्टेटमेंट की, ऑल मेन are women. देख लो भाई यहाँ पर मेन क्या हो गए, वुमेन हो गए। तो ऐसा नहीं करना कि एग्जाम में छोड़ करके चले आओ, कह दो ये क्या क्या प्रश्न पूछे जा रहे हैं ना, यानी कि पेपर छोड़ के भागना नहीं है। सभी मेन क्या है यहाँ पर, वुमेन है, तो बिल्कुल मान लेना है, कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं। आगे की अगर हम बात करें तो सम वुमेन are people, कुछ वुमेन क्या है, पीपल हैं, तो इसको भी आपको स्ट्रक्चर इस प्रकार से बना देना है। बात करेंगे अगर हम कंक्लूजन की, सम मेन are people, कुछ मेन क्या है, पीपल है, तो हम कह नहीं सकते कि मेन का हिस्सा पीपल है या फिर नहीं है। आगे की अगर हम बात करें some women are men, women का कुछ हिस्सा, यानी कि अगर हम बात करें बड़े सर्कल से जब छोटे सर्कल की ओर जाएंगे तो सम वाला क्या होता था, ट्रू होता था। यानी कि उत्तर की अगर हम बात करें तो ओनली कंक्लूजन 2 क्या करेगा यहाँ पर, अनुसरण करेगा, फॉलो करेगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं, ऑल मटेरियल्स are products, सारे के सारे मटेरियल्स क्या हैं, प्रोडक्ट्स हैं। ऑल प्रोडक्ट्स are goods, सारे के सारे प्रोडक्ट्स क्या हैं, गुड्स है। All goods are bad, goods का मतलब वस्तुएं होती है, ठीक है, अच्छा अच्छा के लिए यहाँ पर गुड वर्ड होता है, ठीक है, सामान। अगर यहाँ पर हम बात करें ऑल गुड्स are bad, बात करेंगे कंक्लूजन की, all materials are good. Material की अगर हम बात करें तो हम क्या कर रहे हैं, छोटे सर्कल से बड़े सर्कल की ओर, तो ऑल वाला भी ट्रू होगा और सम वाला भी ट्रू होगा। ऑल प्रोडक्ट्स are bad, सारे प्रोडक्ट यानी फिर से छोटे सर्कल से बड़े सर्कल की ओर, यानी कि ऑल वाला भी ट्रू होगा और सम वाला भी ट्रू होगा। बात करें यदि उत्तर की तो क्या हो जाएगा, बोथ 1 and 2 follow, यानी कि अगर हम बात करें 1 और 2 दोनों क्या करते हैं, अनुसरण करते हैं।
बात करेंगे अगले प्रश्न की। ऑल ग्लोब्स are moon, सारे के सारे जो ग्लोब्स हैं वो क्या है, मून है। ऑल मून्स are boxes, सारे के सारे मून क्या है, बॉक्सेस है। ऑल मून्स are globes, सारे के सारे मून क्या है, ग्लोब है, यानी कि बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आ रहे हो तो क्या हो जाएगा, कांड से, यानी कि आपका अनुसरण नहीं करेगा। ऑल ग्लोब्स are boxes, छोटे सर्कल से बड़े सर्कल की ओर ऑल भी ट्रू होगा और सम भी ट्रू होगा। ऑल बॉक्सेस are moon, बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर तो केवल केवल सम ट्रू होगा, यानी कि हो जाएगा cancel. Some boxes are globes, यानी कि बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आओगे तो सम वाला क्या होता है, ट्रू होता है। आंसर की अगर हम बात करें तो ओनली कंक्लूजन 2 and 4 follows. तो 2 एंड 4 की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी में आपको देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें सिलॉक्स की तो ये हो गई आपकी सिलॉक्स की क्लास। साथ ही साथ हम लोगों ने लॉजिकल रीजनिंग पर बेस्ड क्वेश्चंस की भी चर्चा करी। तो I hope कि यहाँ पर आपने जो भी प्रश्न पूछे गए थे प्रश्नों को सही सही बनाया होगा। और मैं चाहूंगा कि आप लोग यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि लॉजिकल वाले जो प्रश्न आपसे पूछे गए थे कितने प्रश्नों के उत्तर आपके सही सही आए और क्या कुछ आपको सीखने को मिला। बात करेंगे एक और बचे हुए प्रश्न की, जो कि आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन होने वाला है। तो यूपी पुलिस एसआई की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है ऑल गर्ल्स are boys. तो फिर से देख लो भैया, यहाँ पर लड़कियां लड़के बनते हुए नजर आ रहे हैं। और सम बॉयज are की अगर हम बात करें तो बॉयज क्या होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं। सम गर्ल्स are students, यानी कि गर्ल्स की अगर हम बात करें तो वो स्टूडेंट्स का पार्ट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, तो इसलिए हम इसको बोलेंगे कांड से, यानी कि ये फॉलो नहीं करेगा। सम बॉयज are girls, कुछ लड़के क्या हैं, लड़कियां हैं। तो देख लो भैया, ये एग्जाम में बिल्कुल सही यहाँ पर सिद्ध होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें सिलॉक्स की कि कुछ लड़के क्या हैं, लड़कियां, और ये बिल्कुल आपको यहाँ पर फॉलो होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो टेंशन नहीं लेना है, एग्जाम में पेपर छोड़ करके नहीं भागना है, ठीक है। ओनली कंक्लूजन 2 फॉलोज, यानी कि केवल दो अनुसरण करता है क्या, कुछ लड़के लड़कियां हैं, ठीक है। तो ये हो गई बात किसकी, आज के सेशन की। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो प्रीलिम्स के रिगार्डिंग जो आपके रीजनिंग का सेक्शन है उसके लास्ट सेशन की। तो I hope कि आपने सभी क्लासेस को एंजॉय किया हुआ होगा और अगर हम बात करें तो काफी कुछ आपने सीखा होगा। साथ ही साथ आपने इन वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ में शेयर भी किया होगा। तो आप सभी को ऑल the very best, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और उम्मीद करेंगे कि आप सभी फिर से मेंस में मुलाकात होगी आप सभी विद्यार्थियों से उसी जोश और उमंग के साथ। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग मेंस के लेक्चर्स के साथ। Thank you.